दोस्तों, प्राइवेट लिमिटेड कंपनी सबसे हॉट टॉपिक रहा है मेरे प्रैक्टिस में भी एज ए सीए, और जो लोग जनरली जानना चाहते हैं प्राइवेट लिमिटेड कंपनी के बारे में। काफ़ी सारी वीडियो बना चुका हूँ कि प्राइवेट लिमिटेड कंपनी बनती कैसे है और आप प्रोप्राइटरशिप और प्राइवेट लिमिटेड कंपनी को चुनेंगे कैसे। आज की वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि प्राइवेट लिमिटेड कंपनी लोग बना तो लेते हैं लेकिन उसकी Compliance करने में बहुत ज़्यादा गलती करते हैं। वो ये कहते हैं कि भैया मैं पूरे साल बिजनेस नहीं कर रहा हूँ तो मैं इसकी Compliance करूँ ही क्यों। और प्राइवेट लिमिटेड कंपनी जिसे हम लोग कहते हैं कॉर्पोरेट्स, इसमें काफ़ी सारी Compliance होती हैं जिसका ध्यान आपको भी रखना होता है, साथ में सीए को भी ध्यान रखना होता है। आज की वीडियो में एक ही बताऊंगा कि आपको कंपनी बनाने के बाद, जैसे कंपनी बन जाती है जो आप ऑनलाइन बनवा लेते हो छः सात हज़ार रुपये देके, उसका बेड़ा गर्क हो जाता है बाद में, तो उसके बाद क्या ध्यान रखना है कंपनी बनने के बाद, और उसकी Monthly, quarterly और Yearly क्या क्या Compliance होती हैं। साथ में दोस्तों कॉस्टिंग कितनी आती है। जो पहला क्वेश्चन है ना कि यार प्राइवेट लिमिटेड बनाऊंगा उसका पूरे साल का खर्चा कितना आएगा, इतनी सारी Compliance मैं कर पाऊंगा या नहीं कर पाऊंगा। तो आप सारी Compliance कर भी सकते हो और कॉस्टिंग भी बहुत रीजनेबल है। एक एक पॉइंट मैं आपको बताता हूँ। सबसे पहला क्वेश्चन आता है कि कंपनी बनने के बाद क्या करूँ मैं। दोस्तों होता क्या है, मैं गूगल पे सर्च मारता हूँ, तू दे रहा आठ हज़ार रुपये, तू दे रहा सात हज़ार रुपये, तू दे रहा छः हज़ार रुपये। छः हज़ार रुपये वाले के पास प्राइवेट लिमिटेड कंपनी बनवाऊंगा मैं, और वो छः हज़ार आपको साठ हज़ार पड़ते हैं। आपको क्या जितने भी लोग बनवाते हैं ऑनलाइन सबको साठ हज़ार पड़ते हैं। कैसे अभी पता चल जाएगा। वो आपका जितना ओना पोना काम होता है वो कर देते हैं, बिना बात करे लड़के लफाड़े रखे हुए हैं कर देते हैं, और आप बाद में भुगतते हो। जितने भी केस मेरे पास आते हैं सारे खराब केस होते हैं ऑनलाइन वाले। तो आपने करना क्या, कोई बात नहीं, फिर भी आप ऑनलाइन बनवाना चाह रहे हो तो बनवा लीजिए, कुछ चीज़ों का ध्यान रखना है। सबसे पहले आपकी जब कंपनी बन जाती है दोस्तों, आपको अपना एक बैंक अकाउंट खोलना है और उसके अंदर जो भी आपकी शेयर कैपिटल आपने रखी है पेड अप, यानी कि अगर एक लाख रखी है, दो पार्टनर हैं, पचास पचास हज़ार रुपये दोनों जमा कराएंगे बैंक अकाउंट के अंदर और शेयर सर्टिफिकेट लेंगे। शेयर सर्टिफिकेट से पता चलता है कि आप उसके मालिक हो। लोग कंपनी बना लेते हैं, उनके पास शेयर सर्टिफिकेट पाँच पाँच साल तक होते ही नहीं, मैं देखे नहीं कभी भी। तो शेयर सर्टिफिकेट जरूर ले लीजिएगा जहाँ पे कंपनी बनवा रहे हैं। दोस्तों उसके एक सौ अस्सी दिन के अंदर अंदर जब आपकी कंपनी बन गई है तो आपको एक कमेंसमेंट ऑफ बिजनेस का सर्टिफिकेट लेना होता है। ये जो Compliance बता रहा हूँ, आप कहेंगे मेरा काम थोड़ा है, ये तो सीए करेगा यार, सीए को दे देंगे ना। दोस्तों आप अगर उससे टच नहीं करेंगे, आप उससे बात नहीं करेंगे, आप उससे अपनी कोई Monthly रिटेनरशिप फिक्स नहीं करेंगे, इनमें से कोई भी काम सीए सुओ मोटो यानी कि अपने आप नहीं करेगा। मैं भी क्या करता हूँ, हम पहले फिक्स करते हैं कि भैया तेरे पूरे साल की Compliance मैं इतने में करूँगा, ये Compliance है, इन चीज़ों को ध्यान रखना है। फिर भी अगर आप रिटेनरशिप पे रख लेते हैं, आपका सीए अच्छा भी है या जिससे भी आप काम करा रहे हैं, कम से कम आपके पार्ट पर ये पता होना बहुत ज़रूरी है कि मुझे Monthly, quarterly, Yearly और कंपनी बनाने के बाद क्या-क्या बातों का ध्यान रखना है।
तो ये फॉर्म भर लीजिएगा। इस फॉर्म के बाद यानी कि कमेंसमेंट ऑफ बिजनेस के सर्टिफिकेट के बाद ही आप अपना कोई भी काम शुरू कर सकते हो। जीएसटी की बिलिंग करनी है, कोई भी काम है तो 180 दिन के अंदर भर लेना। इस फॉर्म का नाम है I N C twenty A. अगर आप ये नहीं भरेंगे तो इसकी Penalty लगती है, यानी कि तीन सौ रुपये का बेसिक है तो उसकी फिर छः सौ रुपये लगेगी, फिर नौ सौ हो जाएगी, फिर बारह सौ, पंद्रह सौ, ऐसे करके मल्टीप्लाई होती रहती है, डबल ट्रिपल फोर गुना। तीस दिन के अंदर अंदर जो डायरेक्टर्स हैं कंपनी के वो सीए को अपॉइंट करते हैं, यानी कि हमें, हमारी बहुत वैल्यू है ऐसे तो। और तीस दिन के अंदर आपने कंपनी बना ली है, जो भी डेट ऑफ incorporation है यानी सर्टिफिकेट आ गया है, तीस दिन के अंदर आपको कंपनी का डायरेक्टर जो है, कंपनी का जो भी डायरेक्टर है, कंपनी का जो ऑडिटर बनेगा उसके बारे में डिसीजन लेना होता है कि हाँ भाई ये सचिन जी सीए बनेंगे, मेरे को एक लेटर भेजा जाएगा, मैं कहूँगा हाँ जी मैं कंपनी में अपॉइंट होऊंगा। और तीस दिन के अंदर आप आरओसी को इंटीमेशन दोगे कि भैया सचिन जी हमारे सीए हो गए हैं। देख लेना अगर बना सको सीए तो मेरे को तो। अगर दोस्तों अपने पॉइंट हो गए तीन, अब अगला पॉइंट जो आता है कंपनी incorporation के बाद वो आपका आएगा जीएसटी नंबर। आप ही अपना जीएसटी नंबर ले लीजिएगा। साथ में रजिस्टर्ड ऑफिस के बारे में भी इंफॉर्मेशन देनी होती है। कई बार क्या होता है, जब मैं कंपनी बनाता हूँ रजिस्टर्ड ऑफिस के बारे में कंफर्म नहीं होता कि भैया ये रखूँगा या वो रखूँगा, तो मैं कहता हूँ यार रजिस्टर्ड ऑफिस में बाद में रख लूँगा। या जो छः सात हज़ार रुपये वाली कंपनी बनवाते हैं ना आप, वो रजिस्टर्ड ऑफिस का फॉर्म भरते ही नहीं कभी भी, क्यों पैसे लगेंगे, काम बढ़ेगा, इसलिए काम को कम रखते हैं। तो आप देख लीजिएगा, अगर आपने कंपनी बनाते वक्त रजिस्टर्ड ऑफिस फिक्स नहीं करा है तो आपको तीस दिन के अंदर अंदर, तीस दिन के अंदर अंदर रजिस्टर्ड ऑफिस के बारे में बताना होगा। अगर ये भूल गए, डबल डबल ट्रिपल Penalty है, तीन सौ के फिर नौ सौ, नौ सौ के बारह सौ, पंद्रह सौ, हज़ार, लाख, कितने पहुंच जाएंगे। तो कंपनी बना लो, चेक कर लेना कि भैया मेरा ये जो फॉर्म है I N C twenty two गया है या नहीं गया है। साथ में इनकम टैक्स की यूज़र आईडी और पासवर्ड, इसको भी कंपनी बन गई है मेरी, पैन नंबर भी आ गया है, सर्टिफिकेट पे आया था आजकल, तो उसका पैन नंबर ही बना लीजिए। ये सात पॉइंट आपको ध्यान रखने हैं जब आपके पास प्राइवेट लिमिटेड कंपनी एक बनकर आ जाए। अब Compliance आपने कर ली है, सारी Penalty से बच गए आप मेरी वीडियो देख के। अब शुरुआत आती है कि भैया मैं Monthly क्या Compliance करूं, ध्यान रखूं, quarterly क्या करूं, और साल में जब ख़त्म हो जाता है तब मुझे क्या क्या ध्यान रखना है, उसकी डेट्स क्या क्या है, Penalty क्या क्या है। पहला है, सबसे पहले आपको एजीएम दिखानी पड़ती है। एजीएम यानी कि एनुअल जनरल मीटिंग जो शेयर होल्डर दिखाते हैं। पहले जो एजीएम होती है उसमें मिलते हैं नौ महीने साल क्लोज होने के साथ, यानी कि किसी ने अभी कंपनी बनवाई, इस साल कंपनी बनवाई है तो ये साल खत्म होगा मार्च 2022 में, तो उसका नौ महीने मांगे चलूँगा दिसंबर 2022 में, यानी कि इस साल जितनी भी कंपनियां बनवाएंगे वो उसकी एजीएम दिसंबर 22 तक दिखा सकता है। पहले एजीएम के लिए टाइम ज़्यादा दिया हुआ है, यानी कि तीन महीने फालतू में है। अगले एजीएम जो होगी यानी कि फाइनेंशियल ईयर जो अगला चलेगा उसके लिए छः महीने, यानी कि जनरली जो आपकी एजीएम आएगी वो हर बार सितंबर को ही आएगी। तीस सितंबर तक आपको अपनी एजीएम करनी है छः महीने के अंदर तक। लोग भूल जाते हैं और उसके बाद एजीएम होती नहीं है, कम से कम पंद्रह बीस लाख रुपए लगते हैं फिर वहाँ पे आरओसी में एजीएम को कराने के लिए कि भैया कंडोनेशन कर दो, गलती हो गई ये सब। तो एजीएम का बहुत ध्यान रखें। <clears throat> हर एक डायरेक्टर को अपनी फर्स्ट बोर्ड मीटिंग में अपना इंटरेस्ट दिखाना होता है, यानी कि जब डायरेक्टर बैठते हैं वो बताते हैं कि भैया ये मेरा इंटरेस्ट है कंपनी में। कैसा इंटरेस्ट? मैंने कंपनी में शेयर लिए हुए हैं, मेरा एक भांजा है वो यहाँ जॉब करता है, मेरा एक वेंडर है जो मेरा रिश्तेदार है वो कंपनी में माल सप्लाई करता है। तो ये सब बताना पड़ता है ताकि बाकी डायरेक्टरों को पता चले कि भैया कंपनी में इसका इंटरेस्ट क्या क्या है। इससे पता चलता है कि कंपनी में कितने इंटरलिंक है, वरना लोग अपना काम कराए जा रहे हैं कराए जा रहे हैं, एक डायरेक्टर को पता ही नहीं कुछ भी, दूसरा डायरेक्टर सब मजे लिए जा रहा है। तो ये डायरेक्टर में आता है एक दूसरे का पढ़ भी लेना कि भैया तेरा कौन सा एम्प्लॉय लगा हुआ है, तेरे कितने रिश्तेदार लगे हुए हैं, ये सब उसके अंदर लिखा जाता है। अपॉइंटमेंट जो आपने तीस दिन के अंदर मुझे अपॉइंट करा तो वो पहले साल के लिए अपॉइंट करा है कि सचिन जी पहले साल के लिए अपॉइंट हो गए हैं, हमने अपॉइंट कर दिया। अब एजीएम होगी, पहली एजीएम, उसके अंदर मेरे को पाँच साल के लिए अपॉइंट किया जाएगा कि सचिन जी का काम बड़ा अच्छा लगा हमें यार, सचिन जी सारा Compliance कर दी हमारी, हमें दिक्कत भी नहीं आई, अपने आप फॉलोअप करते हैं, सबको ठीक ठाक है, ये हमारे लिए बढ़िया है, इनकी सैलरी भी अच्छी है, जो भी फीस है ऑडिट फीस वो भी सही है, तो पाँच साल के लिए अपॉइंट कर दो। तो क्या होगा, अगला अपॉइंटमेंट होगा मेरा पाँच साल का, एजीएम के अंदर ही मैं अगले पाँच साल के लिए अपॉइंट हो जाऊंगा, जो भी सीए है, तो ध्यान रखना है। बोर्ड मीटिंग, सीए अपॉइंट कर दिया आपने पाँच साल के लिए, अब होती है बोर्ड मीटिंग। हर एक कंपनी के अंदर मिनिमम चार बोर्ड मीटिंग रखना जरूरी है। बोर्ड मीटिंग मतलब क्या है, डायरेक्टर्स आते हैं, डिस्कशन करते हैं, ज़्यादा हो सकती है, पचास भी हो सकती हैं, सौ भी हो सकती हैं, दो सौ भी हो सकती हैं, लेकिन मिनिमम एक क्वार्टर के अंदर आपको एक बोर्ड मीटिंग करना बहुत ज़रूरी है। उसके मिनट्स बनते हैं, जो भी इसको चेयर करेगा वो आएगा, क्या उसमें एजेंडा था वो आएगा, उससे पहले नोटिस जाता है कि भैया इस डेट को हम बोर्ड मीटिंग रख लें, उसका एजेंडा ये है, ये चीज़ हमें डिस्कस करनी है। जैसे मिलते लोग डिस्कस करते हैं, वो सब करनी है। पाँच पॉइंट हो गए, क्लियर हो गए। अब आपको छठा पॉइंट बताता हूँ, इसकी भी दोस्तों दस पॉइंट है। एक आपको करनी पड़ती है बैलेंस शीट साइन, यानी कि जो डायरेक्टर्स हैं कंपनी के, डायरेक्टर्स और शेयर होल्डर, इसके ऊपर भी बड़ी अच्छी वीडियो बना चुका हूँ मैं, आपको पढ़नी देखनी चाहिए वीडियो कि भैया डायरेक्टर्स की क्या रिस्पॉन्सिबिलिटी है, शेयर होल्डर की क्या है। तो बैलेंस शीट को साइन करते हैं जब फाइनेंशियल क्लोज हो जाएगा। बहुत सारे लोग को देखा मैंने, बैंक अकाउंट खुलवा लेते हैं, शेयर कैपिटल जमा कर देते हैं, कहते हैं पूरे साल हमने कोई काम नहीं किया जी, हम तो नहीं भरेंगे आईटीआर, हम ना बैलेंस शीट भरेंगे। कंपनी के केस में भाव जी मैंडेटरी है, मैंडेटरी आईटीआर भी जरूरी है, बैलेंस शीट बनाना भी जरूरी है और आरओसी भी। चाहे आपने सिर्फ एक लाख से बैंक अकाउंट खुलवाया हो, उसके बाद आपने शक्ल भी ना देखी हो, तब भी आपको बैलेंस शीट बनवानी है, ऑडिट करवाना है, ब्लेंडर हो जाएगा ब्लेंडर अगर नहीं कराया तो। तो साइन कर दीजिएगा। एक ए ओ सी फोर जाता है आर ओ सी के अंदर, ये जाता है तीस दिन के अंदर जब आपकी एजीएम हो जाती है, यानी कि अगर पहली है तो दिसंबर थी, अगर दूसरी वाली है तो सितंबर है। तो जब भी आप कराओगे तीस दिन के अंदर एजीएम की डेट से आपको करानी पड़ेगी, ए ओ सी फोर का फॉर्म सबमिट करना पड़ेगा। अगर नहीं करा तो पहले महीने तीन सौ रुपये लगेंगे, दूसरे महीने लगेंगे नौ सौ रुपये, फिर ऐसे ही बढ़ती रहेगी, मल्टीप्लाई होती रहेगी। पर डे के हिसाब से Penalty चलती थी, पर डे सौ रुपये, सौ रुपये की Penalty चलती रहेगी, यानी कि सौ रुपये एक महीने लेट हो गए ना, तीन हज़ार रुपये का चूना सीधा सीधा। ऐसे एम जी डी सेवन इसमें भी ऐसी है, ये साठ दिन के अंदर भरना पड़ता है, यानी कि तीस दिन में एजीएम में ये भर दीजिए, साठ दिन में ये, एक महीना इसका, दो महीने इसका। अगर आपने एम जी डी सेवन नहीं भरा, तीन सौ रुपये तो फीस लगेगी लगेगी, सौ रुपये पर डे के हिसाब से Penalty. कई बार कैपिटल ज़्यादा है तो ज़्यादा ही फीस लग जाती है उसके हिसाब से। तो अगर आप एक साल भूल गए गलती से तो सोच लीजिए छत्तीस हज़ार पाँच सौ रुपये लग जाएंगे यहाँ पे बेमतलब में, यानी कि अगर एक दिन आपने घूमने में लग गए तो सौ रुपये का नुकसान, पर डे सौ रुपये Penalty. एक आपको हर साल इसकी I T R income tax return company के केस में मैंडेटरी है, मैंडेटरी भरनी पड़ेगी, चाहे कुछ भी ना कराया हो, कुछ भी ना हो उसके अंदर, तब भी मैंडेटरी है। या आपको हर एक तीस सितंबर को भरनी पड़ती है और ये तीस अक्टूबर को। अगर टैक्स ऑडिट भी है दोस्तों, इसकी डेट बढ़ती रहती है, ये डेट एज पर लो है, जैसे भी डेट बढ़ गई है, लेकिन जो एज पर लो है वो डेट यही है, आपको ध्यान रखना है। एक होते हैं डायरेक्टर के के वाई सी, बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर डायरेक्टर की के वाई सी हर साल नहीं कराए तो पाँच हज़ार रुपये की Penalty है। ओ टी पी आता है, डायरेक्टर के वाई सी मतलब क्या है कि भैया मैं अभी भी अलाइव हूँ, आप मुझसे कोई भी कांटेक्ट कर सकते हो, ईमेल आईडी फ़ोन नंबर मेरा ठीक है, अगर कंपनी कोई फ्रॉड करेगी कुछ करेगी आप मेरे तक पहुँच सकते हो। तो इस तरीके से इसकी डेट क्या है दोस्तों, तीस सितंबर, यानी कि डेट अभी बढ़ गई है, लेकिन हर साल तीस सितंबर को, यानी कि इस एक फाइनेंशियल ईयर का अगले छः महीने के अंदर आपको डायरेक्टर्स को के वाई सी कराना पड़ता है। एक ही दोस्तों आपका ई फॉर्म जाता है M S M E one, ये तो मेरा फेवरेट टॉपिक है एम एस एम ई। एक फॉर्म आपका जाता है एम एस एम ई को लेके छः महीने का, एक तो अलग है। इसमें क्या जाता है, जितने भी एम एस एम ई के ड्यूज़ हैं पैंतालीस दिन से ऊपर हो गए हैं तो आपको फ़ायदा मिलता है। हमें आर ओ सी को भेजना पड़ता है कि भैया ये इतने ड्यूज़ हैं एम एस एम ई वाले, इनको पेमेंट नहीं हुई है, तो आर ओ सी वहाँ से हमें कोशिश करता है कि जल्दी पेमेंट हो जाए। इसलिए मैं कहता हूँ एम एस एम ई में रजिस्ट्रेशन जरूर कराइए। तो दो बार है, एक बार अप्रैल से सितंबर तक भरनी होती है इकतीस अक्टूबर तक, और दूसरा है अक्टूबर से मार्च पीरियड की भरनी पड़ती है तीस अप्रैल तक। साल में दो बार जाती है, दो पीरियड की टाइम मिलने के लिए कि भैया आप भर दीजिए। एक आपका जाता है ई फॉर्म D P T three, ये भी एक फॉर्म है। डी पी टी थ्री साल में एक बार जाता है। जितने भी आपके लोन है, डिपॉजिट्स हैं, जो भी अमाउंट है किसी भी इकतीस मार्च में, यानी कि फाइनेंशियल खत्म हो गया मेरा फाइनेंशियल ईयर बीस इक्कीस खत्म हो गया है, तो इक्कीस दो हज़ार इक्कीस को जो भी इसमें लोन और डिपॉजिट खड़े थे उसके लिए मुझे फॉर्म भरना पड़ेगा। टाइम है मेरा तीस जून तक, निकल गया टाइम, लेकिन इस साल तो बढ़ गई है, वैसे हर साल तीस जून है। तो ये सारी Compliance आपकी Monthly, quarterly और Yearly मैंने आपको समझा दिया है। अब क्वेश्चन आता है यार मेरे पास कॉस्टिंग कितनी आएगी, इतना तामझाम इसमें करना है, तो घबराहट हो जाती है कि यार कंपनी मैं बनाऊं या ना बनाऊं। दोस्तों मैं तो हमेशा कहता हूं कि कंपनी ही बनाइए, प्राइवेट लिमिटेड बनाइए। कम से कम दस हज़ार से पंद्रह हज़ार का खर्चा आता है सेटअप करने में जब आप एक प्राइवेट लिमिटेड कंपनी बनाते हैं। मैं फिर कह रहा हूँ बाहर सात आठ हज़ार के चक्कर मत पड़ना, बेकार है। एक अच्छा सा सीए रख लेना, उससे चार पॉइंट डिस्कशन करना, जो शेयर सर्टिफिकेट है वो लेना, डिजिटल सिग्नेचर, पता नहीं क्या क्या कागज़ उसके पास होते हैं, वो क्या क्या कर सकता है। एक केस में क्या हुआ, बॉम्बे में किसी ने कंपनी बनवाई, उसके डिजिटल सिग्नेचर जो देसी होते हैं वो मिसयूज़ करके उसकी प्रॉपर्टी तक बेच दी। तो किसी जान पहचान वाले से या वैसे अच्छे बंदे बनवाए। रनिंग कॉस्ट क्या आएगी, जो भी मैंने पहाड़ दिखा दिया, ये है वो है, D P T three, A O C four, M G T seven, director K Y C, खर्चा क्या आएगा दोस्तों? मिनिमम खर्चा पच्चीस से तीस हज़ार का आता है एक कंपनी को मेंटेन करने में, अगर थोड़ी बहुत सेल परचेज है। अगर सेल परचेज ज़्यादा है तो एक लाख से डेढ़ लाख का भी आ जाता है। वो डिपेंड करता है कि भैया आप अकाउंटिंग भी करवा रहे हो, ऑडिट भी हो रहा है, आर ओ सी भी हो रहा है, क्या क्या हो रहा है, ये काम के ऊपर डिपेंड करता है। कोई भी आपको एग्जैक्ट वैल्यू बता सकता, लेकिन मैंने आपको एक हल्का सा आइडिया दिया है कि मेरे पास इतनी सारी कंपनियां हैं, उनका हम काम करते हैं तो किस बेसिस पे हम फीस लेते हैं। दोस्तों अगर वीडियो अच्छी लगी हो और मज़ा आया हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, साथ में वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और जितना ज़्यादा हो सके अपने फ्रेंड सर्कल में, रिलेटिव्स में इसको जरूर शेयर कीजिएगा, क्योंकि बहुत सारे लोग, मैं जानता हूँ पिछले साल से पिछले साल भी कम से कम आठ से दस लाख कंपनियों को बंद कर दिया गया सिर्फ छोटी गलती की वजह से कि लोगों ने अपनी Compliance नहीं कराई है। तो दोस्तों इसको लेके मैं पूरी एक सीरीज बना चुका हूँ प्राइवेट लिमिटेड कंपनी को लेके, वो वीडियो भी इसमें अपलोड कर दूंगा, तो उसको जरूर देख लीजिएगा ताकि आपको पता चल जाए कि भैया प्राइवेट लिमिटेड कंपनी बना के किन किन चीज़ों का ध्यान रखना पड़ता है, कैसे सिलेक्शन होता है, डायरेक्टर क्या होता है, शेयर होल्डर, सब चीज़ों के बारे में। जल्दी मिलूंगा एक अच्छी सी वीडियो लेके, तब तक के लिए नमस्कार।